जिन्होंने जैप्रकाश जी की उंगली पकड़ करके राजनीती में आये थे, जो दिनराज जैप्रकाश जेपी जेपी बोल करके राजनीती करते रहते थे, उन्होंने कल जैप्रकाश जी का जन्मदीन कैसे मनाया? चार लाख रुपिया जेपी के जन्मदीन पर जेपी का विरासत का दावा करने वाले भायो बहनो जेपी के जन्मदीन पर जेपी का ऐसा अपमान कभी नहीं हुआ ओगा कभी नहीं हुआ ये रुपियों का खेल चलता रहेगा तो आप पैसे कहां से लाओगे मेरे भाई आप चार लाख रुपिया कहीं से ला पाओगे देने के लिए आपको नोकरी चे तो चार लाख रुपिया ले पाओगे क्या आपको कोई काम करवाना है तो चाल लाग उप्या ला सकते हो क्या मोदी का विनाश क्या ये चुनाव का मुद्धा हो सकता है क्या क्या चुनाव ऐसे मुद्धा पर लड़ा जाता है क्या आए दिन एक ही बार मोदी का विनाश मोदी का विनाश और एक नेसाथ यहां तक कहते ह एक बार बिहार निपड़ जाएगा तब मोधी दिल्ली में भी खतम हो जाएगा लोगतंत्रा किसी को खतम करने के लिए नहीं होता लोगतंत्रा जनता जनार्दन की आशा अकांग्छाओं को पूरण करने के लिए राजनितिक दलों ने विकास के अपने एजन्डा लेकर के जाना होता है जाए प्रकाज जी को अगर सक्ची सर्थांजली देनी है इस पाप के साथ जिस राजनितिक दलों का समंध है इस पाप के साथ जिस गठबंदन का समंध है पूरे बिहार में चुन चुन करके ऐसे लोगों को साफ कर दो मेरे भाइजों